भाई बांट कर नहीं रखना चाहते भाई, मैं समाजवादी में ही हूँ, मैं भी समाजवादी का ही हूँ, समझ गए ना।
अपने बयानों और भाषणों को लेकर अक्सर चर्चाओं में रहने वाले सपा सांसद शफीकुर्रहमान बर्क ने अपनी पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कभी प्रदेश सरकार तो कभी मोदी सरकार पर निशाना साधने वाले बर्क ने इस बार अपनी पार्टी समाजवादी पार्टी के खिलाफ बगावती तेवर दिखाए हैं। शफीकुर्रहमान बर्क ने अपनी बगावती तेवर उत्तर प्रदेश में होने वाले निकाय चुनावों के बीच दिखाए हैं। सपा सांसद बर्क ने सीधे पार्टी मुखिया akhilesh yadav को निशाने पर ले लिया है। शफीकुर्रहमान बर्क की ये नाराजगी निकाय चुनावों में टिकट बंटवारे को लेकर देखने को मिली है। बर्क ने akhilesh yadav के साथ साथ स्थानीय विधायक इकबाल महमूद पर भी जमकर भड़ास निकाली है। विधायक की पत्नी रुखसाना इकबाल को सपा प्रत्याशी बनाने पर सांसद ने कहा कि सब विधायक को ही चाहिए।
उनके घर सब चीज रहनी चाहिए, आवश्यकता नहीं। भाई बांट कर नहीं रखना चाहते भाई, सारी पब्लिक, सारी जनता, गरीब अमीर छोटे बड़े, मुख्तलिफ, बहुत पुराना शहर है संभल, तो सब जगह के लोग हैं, सबकी ख्वाहिश होती है कि हमें भी कुछ हिस्सा मिले। तो हमने तो अपने घर से अपनी बेटी तक को नहीं लड़ाया, हमारी पोती थी, चाची थी, हमने मना कर दिया उनसे। मैंने कहा नहीं, हम शहर को शहर से लड़ाएंगे। तो लिहाजा हमने यासीन सैफी की वाइफ को लड़ाया। जी हाँ
यही नहीं, बर्क ने सपा उम्मीदवार के खिलाफ उतरे दूसरे प्रत्याशी को समर्थन दे दिया है। सपा ने संभल से विधायक इकबाल महमूद की पत्नी रुखसाना इकबाल को प्रत्याशी बनाया था, जबकि बर्क ने निर्दलीय फरहाना को समर्थन दिया है। बर्क इस उम्मीदवार के लिए सार्वजनिक तौर पर प्रचार भी कर रहे हैं।
संभल में चुनाव बड़ा घमासान है, आप भी प्रत्याशी लड़ा रहे हैं, क्या स्थितियां निकल के आ रही हैं?
जी, इंशाअल्लाह हमारी जीत होगी, हमारा कैंडिडेट जीतेगा। और मेरे पास ये प्रमुख राशिद साहब बैठे हुए हैं, मियाँ सराय के रहने वाले हैं। रात इन्होंने बहुत शानदार प्रोग्राम दिया है मियाँ सराय में, जहाँ के इकबाल साहब भी रहने वाले हैं। और उससे भी बहरहाल आवाम के जोश से पता चलता है कि ये इंशाअल्लाह जीत हमारे कैंडिडेट की होगी।
निकाय चुनाव में सांसद की बगावत के बाद akhilesh yadav ने अब तक उनसे बात भी नहीं की है। सांसद ने akhilesh yadav से नाराजगी जताई है, लेकिन बीएसपी में जाने से इनकार किया है।
यादव ने जब टिकट दिया तो आप लोगों से राय नहीं ली संभल पर?
नहीं, हमसे कोई राय नहीं ली।
निर्दलीय प्रत्याशी को लड़ा रहे हैं, तो आप क्या बीएसपी में जाने की तैयारी है?
नहीं, अभी इस किस्म की कोई बात नहीं। मैं समाजवादी में ही हूँ, मैं भी समाजवादी का ही हूँ, समझ गए ना। अब ये तो अंदरूनी बात है हमारी। बहरहाल हम पार्टी के होते हुए जब उन्होंने हमारी कोई राय न ली और यहाँ पर अल्लाह के फल से यहाँ का मैं एमपी भी हूँ और हमारा पोता एक कुंदरकी से एमएलए भी हो गया है जी, लेकिन इसके बावजूद भी हमसे न कोई मशवरा है न कुछ है। तो इस तरीके जमहूरियत में इस तरीके से नहीं होता, बल्कि अपने लोगों से राय ली जाती है, उनके मुशीर ठीक नहीं है।
इसके अलावा बर्क ने पुलिस मुठभेड़ों में बदमाशों के मारे जाने पर सांसद ने सीएम योगी आदित्यनाथ पर सियासी हमला बोलते हुए कहा कि देश में कानून है, अदालतें हैं, मगर सारी पावर सीएम ने ले रखी है। गिरफ्तारी वे ही करेंगे और फैसला भी वो ही करेंगे।
मौजूद है तो इसका इस्तेमाल कोर्ट के अंदर होना चाहिए। कोर्ट के अंदर अदालतें मौजूद हैं, हाई कोर्ट भी हैं, सुप्रीम कोर्ट भी है, सब है, छोटी बड़ी अदालतें। लेकिन वहाँ पर बजाय उनसे इंसाफ कराने के हमारे जो यूपी के चीफ मिनिस्टर सब कुछ उन्होंने अपने हाथ में ले लिया है। बहरहाल गिरफ्तारी भी खुद ही करेंगे और सज़ा भी खुद ही देंगे, तो फिर कानून की ज़रूरत।
फिलहाल निकाय चुनावों से पहले सपा में बगावत के सुर सुनाई दिए हैं और ऐसे में बर्क की ये बगावत इस ओर संकेत करता दिख रहा है कि सपा में इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं चल रहा।